तो दोस्तों कैसे हैं आप सभी लोग। तो दोस्तों मैं काफ़ी दिनों से अपने YouTube channel के ऊपर वीडियोस अपलोड नहीं कर पा रहा था, क्योंकि दोस्तों एक्चुअली मेरा थोड़ा बिजी बिजी शेड्यूल चल रहा था, इसलिए मैं थोड़ा वीडियोस अपलोड नहीं कर पा रहा था। लेकिन दोस्तों अब आपको चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है, अब आपका भाई यहाँ पर आ चुका है और आपको Android TV रिलेटेड तड़कते भड़कते वीडियोस देखने के लिए मिलने वाली है। तो चलिए दोस्तों बिना किसी देरी के वीडियो करते हैं शुरू। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि हम अपने Android TV में जितने भी बैकग्राउंड एप्लीकेशंस को ओपन करते हैं और जितने भी बैकग्राउंड एप्लीकेशंस हमारे रन होते हैं और जो एप्लीकेशंस रिसेंट्स में ओपन होते हैं उन्हें हम कैसे क्लोज़ कर सकते हैं। क्योंकि दोस्तों आपको मालूम होगा हम जितने भी एप्लीकेशंस को ओपन करते हैं वो बैकग्राउंड में रन होते रहते हैं, उनके वजह से क्या होता है दोस्तों हमारा Android TV हैंग होने लगता है। तो दोस्तों इसी प्रॉब्लम का सोल्यूशन मैं आज क्लियर करने वाला हूँ और आपको बताने वाला हूँ कि आप जितने भी बैकग्राउंड में एप्लीकेशन है उन्हें आप कैसे क्लियर और, और क्लोज कर सकते हो। तो चलो दोस्तों बिना किसी देरी के वीडियो करते हैं शुरू। तो दोस्तों सबसे पहले आपको अपने Android TV में गूगल प्ले स्टोर को ओपन कर लेना है। तो हम जैसे ही गूगल प्ले स्टोर को ओपन करते हैं तो आपको यहाँ पर सर्च करना है बटन मैपर। तो ये देख लीजिए दोस्तों, अभी मैं आपको यहाँ पे सर्च करके दिखा देता हूँ। आप स्पेलिंग देख लीजिए, आप सेम टू सेम स्पेलिंग लिख लेना। देख लीजिए, ये देख लीजिए दोस्तों, जैसे कि मैंने यहाँ पे बटन लिख दिया है तो आपको सबसे पहले नंबर की एप्लीकेशन दिखाई दे रही होंगी बटन मैपर। तो आप इसका लोगो देख लीजिए, मैंने इसे इंस्टॉल कर लिया है, आप इसे इंस्टॉल कर लेना। उसके बाद दोस्तों हमें होम पे आ जाना है। होम पे आ जाने के बाद दोस्तों हमें सेटिंग को ओपन करना है। सेटिंग को ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको दिखेगा डिवाइस प्रेफरेंस। तो आप जैसे इस पर क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पे दिखेगा सबसे last option, second last option accessibility का। तो आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे दिखेगा बटन मैपर। तो मैंने अभी इसको ऑन करके रखा है, तो आपके इसमें ये ऐसा ऑफ दिखेगा। तो आपके इसमें अगर ऐसा ऑफ दिखेगा तो आपको इसको ऑन करना है और यहाँ पे आपको ओके के बटन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर एक आपको ऑप्शन दिखेगा कॉन्फ़िगरेशन का। अगर आपको यहाँ पर ऑप्शन नहीं दिखाई दे रहा है आपके टीवी में तो आपको सिंपल अपने Android TV में इस एप्लीकेशन को ओपन करना है, जो कि हमें होम स्क्रीन पर ही दिखाई देंगी। जैसे कि दोस्तों हमने इस एप्लीकेशन को ओपन कर लिया है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखेगा ऐड बटन का, तो आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे एक आपको ऑप्शन दिखेगा ऐड बटन का। तो अब देखिए इस पर हम जैसे ऐड बटन के ऑप्शन पर क्लिक करते हैं तो दोस्तों यहाँ पे आपको यहाँ पे दिखेगा प्रेस बटन टू ऐड। तो दोस्तों आपको अपने Android TV के रिमोट में से कौन से भी आ, मतलब एक बटन को चूज़ करना है, आप कौन से भी बटन को चूज़ कर सकते हो। जैसे कि दोस्तों अभी मैंने डी पैड की अप वाली बटन को चूज़ किया तो आपको यहाँ पे ऐसे क्लिक कर देना है। तो देखिए आपको यहाँ पे दिखेगा सबसे लास्ट में हमारी वो बटन ऐड हो चुकी है। तो आप जैसे इस पर क्लिक करोगे तो ये देखिए यहाँ पे एक आपको ऑप्शन दिखेगा कस्टमाइज का, तो आपको इसको एनेबल कर देना है। तो आप जैसे ही इसे एनेबल कर दोगे उसके बाद दोस्तों ये देखिए आपको यहाँ पे एक ऑप्शन दिखेगा लॉन्ग प्रेस का। तो आप जैसे ही लॉन्ग प्रेस पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको एक एरो का ऑप्शन दिखेगा, तो आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे आपको आपको जो सबसे पहले ऑप्शन दिखेगा एक्शंस का, तो आपको इस पर क्लिक करना है। देखिए इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे एक ऑप्शन दिखेगा रिसेंट्स का, तो आपको इस पर भी क्लिक कर देना है। तो ये देखिए दोस्तों हमारे यहाँ पे सक्सेसफुली पूरा सेट हो चुका है। अब आपको कुछ नहीं करना, अब आपको डायरेक्ट अपने होम स्क्रीन पर आ जाना है। तो देखिए हम होम स्क्रीन पर यहाँ पर आ चुके हैं। अब आपको क्या करना है, जो जिनसे भी बटन आपने चूज़ की थी उसको आपको लॉन्ग प्रेस करके रखना है। ये देखिए मैंने लॉन्ग प्रेस करके रखा, तो ये देखिए दोस्तों हमारे बैकग्राउंड एप्लीकेशंस या पूरे रिसेंट्स एप्लीकेशन आपको यहाँ पे दिख जाएंगे। और दोस्तों और एक बात, आपको अपने पास एक माउस खरीद लेना है मार्केट से, ऑफलाइन मार्केट से आसानी से सौ, अ, डेढ़ सौ रुपये का आ जाएगा। तो ये देखिए अभी मैं आपको दिखाता हूँ इसको क्लोज़ कैसे करना है। तो ये देखिए मेरे पास भी दोस्तों एक वायरलेस माउस है, देखिए वायरलेस माउस। तो आपको एक ऑप्शन दिखेगा क्रॉस का, तो आपको इस पर एनेबल कर देना है। देखिए वो आपको ओके पे क्लिक कर देना है। ओके पे इस पर आपको नहीं क्लिक करना है क्रॉस पे, तो आपको एक ऑप्शन आएगा क्लियर ऑल का। देखिए जैसे कि मैंने पूरा क्लियर ऑल कर दिया है तो हमारे जितने भी बैकग्राउंड एप्लीकेशन है वो पूरे के पूरे क्लोज हो चुके हैं। मैं आपको फिर से एग्जांपल दिखा देता हूँ। जैसे कि दोस्तों मैंने नेटफ्लिक्स को ओपन किया, फिर मैं फिर से बैक आ गया। जैसे कि दोस्तों अभी मैंने प्ले स्टोर को ओपन किया, मैं फिर से बैक आ गया। फिर मैंने प्राइम वीडियो को ओपन किया, मैं फिर से बैक आ गया। तो हमारे अब जितने भी मैंने एप्लीकेशंस को ओपन किया था वो हमारे बैकग्राउंड में रन हो रहे हैं। अब इनको अब अगर आपको क्लोज करना है तो मैंने वही आपको तरीका बताया है। आपको अपने Androidtv के बटन को लॉन्ग प्रेस करके रखना है। ये देखिए हमारे जितने भी बैकग्राउंड में एप्लीकेशन रन हो रहे हैं आपको सब दिख जाएंगे। ये देखिए, तो आपको कुछ नहीं करना, आपको यहाँ पे क्रॉस के इस, इस पर क्लिक करना है या फिर क्लियर ऑल पे क्लिक कर देना है। तो जितने भी हमारे पूरे एप्लीकेशन से बैकग्राउंड में रन हो रहे हैं वो हमारे सक्सेसफुली क्लोज हो जाएंगे और आपका Androidtv पूरा फास्ट चलना शुरू हो जाएगा।
दोस्तों अगर आपको मेरे आज की वीडियो पसंद आती है तो दोस्तों वीडियो को लाइक करें। और दोस्तों अगर आपको Androidtv से लेकर या fire TV stick या androidtvbox से आपको कुछ भी डाउट है या एप्लीकेशन के बारे में आपको कुछ डाउट है तो यहाँ पे मेरे दो Telegram group है। तो दोस्तों जो मेरा सबसे पहला ग्रुप है वो मेरा मेन ग्रुप है, यहाँ पर मैं tips and tricks भेजते रहता हूँ। और दोस्तों जो मेरा सेकंड ग्रुप है वो मेरा डिस्कशन वाला ग्रुप है, यहाँ पर मैं आपके डाउट्स डिस्कस करता हूँ और आपको हंड्रेड परसेंट मैं आपको सोल्यूशन प्रोवाइड करता हूँ। तो यहाँ पर आप मेरे साथ कौन सा भी डाउट डिस्कस कर सकते हो। तो लाइक करें, चैनल को SCBRIBE करें ताकि आपको ऐसा अमेजिंग कंटेंट देखने के लिए मिलते रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में।